मेरे साथ हैं बीजेपी के स्टार प्रचारक, स्टार उम्मीदवार Ravi Shankar प्रसाद जी, जिनको देश दुनिया जानती है और इनकी वजह से पटना साहिब की सीट पर देश दुनिया की नज़र भी टिकी है। आइए बात करते हैं कि Ravi Shankar प्रसाद जी क्या धमाल करने वाले हैं, क्या तैयारी है। सर, आप पहली बार चुनाव क्षेत्र में उतर रहे हैं और भी पटना से उतर रहे हैं, जहां आपकी जन्मभूमि है, कर्मभूमि है, यहीं से सब कुछ किया, पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं, कैसी तैयारी है?
देखिए श्रीकांत जी, पहली बात आप जानिए कि मैं पार्टी का एक कार्यकर्ता हूं। भले राष्ट्रीय स्तर पर काम करूं, मंत्री, मोदी, अटल जी की सरकार में मंत्री रहा, मोदी जी की सरकार में मंत्री हूं, माननीय मोदी जी की सरकार में, लेकिन मैं अपने को मूलतः कार्यकर्ता मानता हूं। पटना से मेरा, आपने सही कहा, मेरा भावनात्मक लगाव है। यहीं पैदा हुआ, यहीं पढ़ा लिखा, यहीं राजेंद्र नगर स्कूल में, एक साधारण से स्कूल से मैंने मैट्रिक पास किया, यहीं पीरमोहानी मोहल्ला जो कदम का, वहाँ जन्म लिया मैंने। बाकी Patna college, law college, JP movement, Vidyarthi Parishad, Kadam Kuan की शाखा में मैं संघ का बाल स्वयंसेवक बना था जब तीसरी क्लास में पढ़ता था। आप लोगों से साथ देखा कितने समय से, तो ये मेरा अपना शहर है, मैं पटना का हूँ, पटना का रहूँगा। अब आपने कहा हाँ, ये सच्चाई है कि मैं पहली बार चुनाव लड़ रहा हूँ, लेकिन एक बात कभी नहीं भूलिए कि मैं पार्टी के द्वारा आठ प्रदेशों का प्रभारी रहा हूँ। युवा मोर्चा का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष था तो बंगाल का प्रभारी था, फिर प्रमोद महाजन जी के साथ, स्वर्गीय प्रमोद महाजन के साथ मैं राजस्थान का प्रभारी था दो हज़ार तीन में, फिर उत्तर प्रदेश का प्रभारी रहा हूँ, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, आसाम, तमिलनाडु और बिहार तो अपना क्षेत्रीय है। दो हज़ार में मैं प्रदेश का चुनाव प्रभारी था। तो मैंने सैकड़ों लोगों को चुनाव लड़वाए हैं।
आपके राजनीतिक अनुभव पर कोई सवाल नहीं है, सवाल ये है कि कैसा लग रहा है, पहली बार चुनाव मैदान में उतर रहे हैं तो कैसा लग रहा है?
देखिए, चूंकि मैं एक उम्मीदवार हूं तो मुझे कैसा लगना गौण नहीं है, मेरी उम्मीदवारी कैसी है इस पर हमारे पटना के श्रीकांत प्रत्यूष जी जब अपनी चर्चा करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। हाँ, पार्टी ने मुझे उम्मीदवार बनाया है, आ, मैं आभारी हूँ अपने केंद्रीय नेतृत्व का, आदरणीय प्रधानमंत्री जी का, अमित शाह जी का, प्रदेश के नेताओं का, और मैं प्रामाणिकता से पटना का सांसद बनूंगा, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। जिस तरह से मैंने केंद्र सरकार में काम किया है, पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव के रूप में काम किया है, उसी प्रकार से उसी तन्मयता के साथ में मैं आज आपके दर्शकों को मुझे बताना ज़रूरी है कि IT मंत्री के रूप में मैंने यहाँ आठ आठ बीपीओ खुलवा दिए, एसटीपीआई में इनोवेशन सेंटर खुलवाया, आईआईटी पटना में हम मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स का इनोवेशन खुलवाए, और बाकी तो केंद्र सरकार के काम हो ही रहे हैं। जरा जाइए आप बख्तियारपुर में, फतुआ में, देखिए हमने कितने गांव को डिजिटल विलेज बनाया है। आज महिलाएं गांव में बीपीओ चला रही हैं, सैनिटरी नैपकिन बना रही हैं, दुनिया से जुड़ी हुई हैं, कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर है। तो मैं ऐसे ही काम करता हूँ।
नहीं, Ravi Shankar प्रसाद एक मामूली सांसद नहीं होंगे, ये तो हमको भी पता है, सबको पता है। अगर सांसद बन के यहाँ से जाते हैं, जीतेंगे, मंत्री बनेंगे और पटना के लिए बहुत कुछ करेंगे, ये उम्मीद है। लेकिन ये जीत कितना चुनौती है?
देखिए, हर चुनाव अपने आप में चुनौती है। मुझे मालूम है कि देश नरेंद्र मोदी जी को भारत का प्रधानमंत्री बनाना चाहता है। देश एक विकसित सुरक्षित भारत के लिए पटना साहब के मतदाता उतने ही अधिक मेरे ख्याल में कहूँ संकल्पित हैं। और एक बात मैं कहूँगा श्रीकांत जी कि ये लड़ाई, ये चुनाव आशा बनाम अवसरवाद का है कि भारत के भविष्य की मार्ग रा, राह क्या होगी, भारत को किस ऊंचाई पर जाना है जो मोदी जी ले गए आर्थिक क्षेत्र में। एक तरफ नरेंद्र मोदी जी हैं, दूसरी तरफ न नीति न नीयत न नेता। तो ये सारे विषय आएंगे। ये चुनाव में लड़ूंगा मुद्दों पर, बता देता हूं आपको।
आप, आपका मुकाबला होगा शत्रु से, जो बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ते रहे, लगातार जीतते भी रहे हैं। कैसा देख रहे हैं मुकाबला?
देखिए, अब वो बीजेपी से उन्होंने छोड़ दिया है। मैं उन, मैंने आज तक उनकी ना, उनका नाम न लिया है, न मैंने कोई व्यक्तिगत बात कही है। उनकी सियासत उनको मुबारक, जो भी आएगा। हमारी लड़ाई पॉजिटिव होगी, मैंने कहा आशा बनाम अवसरवाद पर। और एक बात और कहूंगा, जैसा आपने कहा कि मैं पार्टी के लिए प्रचार करता हूं, सरकार का प्रवक्ता रहा हूं, पार्टी का मुख्य प्रवक्ता रहा हूं, अभी भी मीडिया प्रभारी हूं पार्टी का राष्ट्रीय स्तर पर, तो अब पटना साहब के मतदाताओं की आवाज़ खामोश नहीं रहेगी, ये मैं कहना चाहता हूं। मैं उनकी भी आवाज़ बनूंगा।
तो सर, अभी स्ट्राइक का क्या असर है जनमानस पर और उसका क्या फायदा मिलने जा रहा है बीजेपी को, एनडीए को खासतौर?
अब पहली बात मैं कहूं, मैं घूमा, एक तो मैं पटना साहब के मतदाताओं को बहुत हृदय से प्रणाम करता हूं कि मेरी उम्मीदवार उम्मीदवारी पर बहुत शुभकामनाएं मिली हैं, हर वर्ग के, क्या गरीब, क्या अमीर, क्या गांव, क्या शहर, क्योंकि जो अपना शहर से एक अपनत्व होता है उसका एहसास मिला है। देखिए, राष्ट्रवाद, राष्ट्रीय सुरक्षा आज एक बहुत महत्वपूर्ण विषय बन गया है। ऐसा क्या है कि अटल बिहारी वाजपेयी ने बांग्लादेश की लड़ाई में कहा था, इंदिरा जी हम आपके साथ खड़े हैं, देश एक स्वर में बोलेगा। आज हमारे एयरफोर्स के लोग ये साहसिक कारनामा करके दिखाते हैं, उरी के हमारे जवान करके दिखाते हैं, उस पर चर्चा क्यों होती है, संदेह क्यों होता है? पूरी दुनिया हमसे सबूत नहीं मांग रही है, लेकिन कुछ लोग मांग रहे हैं। और मैंने स्वयं देखा है श्रीकांत प्रत्यूष जी कि पाकिस्तान के विदेश मंत्री एक पाकिस्तानी चैनल को बता रहे थे कि भारत और पाकिस्तान में क्या अंतर है, पाकिस्तान की सारी पार्टियां पाकिस्तान के सरकार के साथ खड़ी हैं, लेकिन भारत में यह हाल नहीं है। ये ठीक लगता है? मैं आज उनसे कहूंगा, आप तय करें कि अपना चेहरा पाकिस्तानी टीवी पर देखेंगे या हिंदुस्तान की सुरक्षा के बारे में आपका स्वर एक होगा।
राहुल दो जगह से चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए, उनका अधिकार है, कोई कहीं से लड़ सकता है, लेकिन अमेठी में इतने वर्षों से पारिवारिक जमीन के बाद उनको सुदूर दक्षिण में केरल क्यों जाना पड़ा?
उनका तो बिल्कुल उनके पिताजी, उनके ताऊ जी, उनकी माताजी, उनके स्वयं, उनकी दादी जी, तो शायद हवा का झोंका राहुल जी ने भी परखा है। और मैंने मालूम किया कि वायनाड क्यों गए, तो वहां इक्यावन परसेंट माइनॉरिटीज है, हिंदू तो वहां अल्पसंख्यक है एक प्रकार से। तो यहीं पर मैंने एक बात कही थी, आप शायद आपके चैनल पर बोलूंगा कि एक होते हैं विचारों से हिंदू, एक होते हैं आध्यात्मिक लगाव से हिंदू, और कुछ लोगों को पॉलिटिकल हिंदू होने में रुचि आती है। जब चुनाव आता है तो मंदिर जाते हैं, अपने गोत्र भी बताते हैं, ये उनका अधिकार है। लेकिन जब चुनाव लड़ने का विषय आया तो आपको माइनॉरिटी बहुल क्षेत्र की याद आई और पूरा महागठबंधन ढह गया। तो ये भी अपने आप में बहुत सवाल खड़े करता है।
आपको लगता है ना कि राम मंदिर अब चुनावी मुद्दा नहीं है, अब तो स्ट्राइक ही मुद्दा है?
राम मंदिर चुनावी मुद्दा कभी नहीं रहा है, वो हमारी आस्था का सवाल है और राम मंदिर निश्चित बनेगा संवैधानिक रूप से। और ये आपको प्रभु राम लल्ला और हिंदुओं का वकील बता रहा है जो इलाहाबाद हाईकोर्ट में बहस कर चुका है कि इतनी बड़ी संख्या में सबूत है कि एक अच्छी बहस होगी।
यही वकील है जिसकी वजह से लालू यादव आज जेल में है।
<laughs> भ्रष्टाचार में मैंने जब लड़ाई किया तो आपने देखा है क्या चारा घोटाला, क्या अलकतरा घोटाला। तो ये अपने संघर्ष का है। मैंने गरीबों के लिए काम किया ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के रूप में, मैंने सुचिता के लिए काम किया है। भारत की सांस्कृतिक, आपको मालूम है जब आडवाणी जी नब्बे में गिरफ्तार हुए तभी तो मैं उनका वकील था, आप ही उस समय पत्रकार थे। तो मेरे तो संबंध पुराने हैं। लेकिन इतने चुनाव आए गए, हर बार राम मंदिर चुनावी मुद्दा नहीं है, वो देश के आस्था मान सम्मान का है। हाँ, ये जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई है इसको मुद्दा हमने नहीं बनाया। जरा ये सवाल पूछिए सबूत मांगने वालों से, सबूत मांग मांग कर तो हमने कहा ठीक है, अब ये मुद्दा रहेगा राष्ट्रवाद, राष्ट्रीय सुरक्षा बनाम अवसरवाद।
सर, सर लालू जी के परिवार वाले कहते हैं लगातार कि उनको फंसाया गया है और ये बड़ा चुनावी मुद्दा है, लालू के परिवार को फंसाया गया, लालू को फंसाया गया। आप क्या मानते?
देखिए, अब तो मामला कोर्ट से फैसला हो गया। आपको मालूम है ना कि लालू जी के साथ हम लोग का संबंध रहा है, हम लोग जेपी मूवमेंट साथ रहे हैं, हमसे उम्र में बड़े हैं, लेकिन वो छात्र संघ के अध्यक्ष थे, सुशील मोदी महामंत्री थे और मैं सहायक महामंत्री था। याद है ना आपको, हमने जेपी मूवमेंट शुरू किया था, जेल भी गए। अब वो दिन तो अतीत के दिन है। अब आज जो कुछ भी है तो सब तो कोर्ट में फैसला हो चुका है।
तेज प्रताप के साथ जो कुछ हो रहा है उस पर जरा प्रतिक्रिया आपकी।
नहीं, मैं कभी पारिवारिक मुद्दों पर नहीं बोलता। मेरा आप आज भी आपसे मैं आग्रह करूंगा, ये उनके अंदर की लड़ाई है, लेकिन महागठबंधन की महातस्वीर दिखाई गई थी। ये जरूर बोलना चाहूंगा कि उनके नेता कौन है। मायावती जी कहती हैं मैं लड़के पीएम बन जाऊंगी, लड़ने की क्या जरूरत है, बाई इलेक्शन करा दूंगी। अखिलेश जी कहते हैं मैं क्यों पूछे, और ममता जी कहती हैं मैं तो सबसे बड़ी हूं, मैं तो मास लीडर हूं। तो राहुल जी के बारे में कोई नहीं पूछ रहा है, तो उनकी बहन कहती हैं कि अगर कांग्रेस आएगी तो हमारे भैया बनेंगे प्रधानमंत्री।
देखिए श्रीकांत प्रत्यूष जी, 2019 का भारत अब 1990 का भारत नहीं है, जहां प्रधानमंत्री की कुर्सी पर चार महीने, आठ महीने और नौ महीने के लोग बैठा करते थे। आज मैं आईटी मंत्री के रूप में देख रहा हूं, देश में स्टार्टअप इंडिया सबसे बड़ा चल रहा है। नौजवान छोटे शहरों में बीपीओ एक नया उत्साह है। भारत को दुनिया की ताकत बनने से कोई रोक नहीं सकता है। और ये हिंदुस्तान अब आठ महीना और चार महीने का पीएम नहीं चाहता है, जहां रोज कुर्सी के लिए मारो। वो एक प्रामाणिक नेता, एक प्रामाणिक पार्टी, एक प्रामाणिक गठबंधन चाहता है, जो बीजेपी, एनडीए और नेता नरेंद्र मोदी जी हैं।
सर, ये पारंपरिक सीट रही है बीजेपी की, पटना साहिब जहां से आप लड़ रहे हैं, लेकिन मुकाबला दिलचस्प बनाने के लिए, आपको जो कड़ी चुनौती देने के लिए कहा जा रहा है कि हीरो हीरोइन एक्ट्रेस का सहारा लेंगे शत्रु।
अब देखिए, मैं उनकी चुनावी नतीजे रेस्ट मुझे क्या बोलना है,
लेकिन ठीक है, हीरो हीरोइन को ला करके
अब मैं उनका विषय छोड़ दीजिए। मैं एक ही, कई हीरोइन चुनाव लड़ते भी हैं, जीतते भी हैं। आ, लेकिन एक बात आज मैं पहली बार आपके चैनल पर कह रहा हूं, एक बात हमें दुख दे गई कि उनका यह कहना कि चौदह के चुनाव में हमें पार्टी का सहयोग नहीं था, मैं अपने बल पर जीता। मुझे मालूम है, मैं पटना का कार्यकर्ता हूं, चौदह हो या नौ हो, पार्टी के हमारे कार्यकर्ताओं ने कितना तप किया उनके लिए, आप जानते हैं। तो चलिए, उन्होंने अपनी बात कही, उनको मुबारक। लेकिन नरेंद्र मोदी जी हर मतदाता के दिल में हैं और वो जबरदस्त प्रकटीकरण होगा जब आप देखेंगे।
उन्होंने खुद मजबूर कर दिया बीजेपी को ना टिकट काटने के लिए।
अब मैं इस पर कुछ नहीं बोलूंगा।
अच्छा सर, आपके लोग भी आपके खिलाफ कुछ कोशिश कर रहे हैं, जैसे r.k sinha राज्यसभा सांसद हैं, वो आपका विरोध करवाने लगे एयरपोर्ट पर ही। आप कैसे देखते हैं इन बातों को?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि ऐसा उन्होंने करवाया होगा। वो पार्टी के पुराने हैं, हमारे बड़े अंतरंग हैं, हम लोग बहुत पुराने साथी हैं, तो इसलिए मैं इस पर विश्वास नहीं करता। पूरी पार्टी एकजुट होकर काम करेगी, ये मैं आपको विश्वास से कह रहा
उनसे बात करेंगे आप जो उनके नाम पर हुआ?
हूं। नहीं, क्यों नहीं बात कर रहे हैं, करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, निश्चित करेंगे। और वो पटना के हैं, हम लोग मिलकर काम करेंगे इसमें, और वो पार्टी के साथ हैं और रहेंगे। बिल्कुल, धन्यवाद।
आपको ढेर सारे शुभकामनाएं।